दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हफ्ते की बात के कार्यक्रम में आपका स्वागत है। दोस्तों आज जो सबसे बड़ी खबर है, मैं समझता हूं कि सप्ताह की बड़ी खबर बनने जा रही है, अगर पूरे सात दिन का देखा जाए उस हिसाब से, जो शनिवार को सामने आई है कि देश के दो राज्य Maharashtra और हरियाणा दोनों में चुनाव होने जा रहा है और दोनों जो चुनाव होने जा रहे हैं, नियमतः देखा जाए तो तीसरा राज्य जो हरियाणा हरियाणा Maharashtra के बाद है Jharkhand, वहां भी चुनाव होना चाहिए था। कहाँ, क्योंकि वहां की जो विधानसभा है वह भी इसी दिसंबर में उसका कार्यकाल खत्म हो रहा था, 27 दिसंबर तक। Maharashtra का कार्यकाल 9 नवंबर, हरियाणा का 2 नवंबर को खत्म हो रहा है। अब सवाल इस बात का है कि जो पॉलिटिकल पार्टी, जो सरकार पूरे देश का चुनाव एक साथ कराना चाहती है, जो कहती है कि एक देश एक चुनाव, वो आखिर नवंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीनों में जो चुनाव की बात चल रही थी कि भाई कब चुनाव होंगे तीनों के, उनको बांट क्यों दिया? आपको याद होगा एक जमाने में हिमाचल और दूसरे और राज्यों और गुजरात के चुनाव एक साथ होने चाहिए थे, बिल्कुल अलग-अलग कर दिया गया। उसी तरह से इस बार भी ऐसा हुआ है। 15-20 दिनों का अगर गैप है किसी विधानसभा के कार्यकाल में, एक महीने का भी अगर ले लीजिए, तो इसके लिए चुनाव को अलग-अलग कराने का कोई औचित्य नहीं है। ये जो अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर आप कह लीजिए, गैर जरूरी जो अगर खर्च है, अगर इसी के आधार पर चुनाव एक साथ कराने का आपका लॉजिक है पूरे देश में, तो ये तो उसका एक उदाहरण है कि आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। बहरहाल अब हरियाणा में और Maharashtra में 21 तारीख को, 21 अक्टूबर को चुनाव होगा, मतदान होगा और 24 अक्टूबर को नतीजे आएंगे। हमने जब पता करने की कोशिश की, मैंने सोचा कि आज चुनाव की तारीखों पर सब चर्चा करेंगे, हम इस बात की चर्चा करेंगे कि आखिर Jharkhand में चुनाव क्यों नहीं हुआ जबकि वो पेंडिंग है। तो दोस्तों पता यह चला कि Jharkhand की मौजूदा सरकार चाहती है कि माननीय प्रधानमंत्री या माननीय गृह मंत्री, जो देश के जो सबसे बड़ी पार्टी है, सत्तारूढ़ पार्टी है, उसके अध्यक्ष अमित शाह जी, वो Jharkhand में कुछ बड़ी परियोजनाओं का उनको उद्घाटन करना है या कुछ का शिलान्यास करना है। Jharkhand सरकार नहीं चाहती कि उसके पहले चुनाव हों, उसके पहले नोटिफिकेशन हो, इसलिए निर्वाचन आयोग जाहिर है आज Maharashtra और हरियाणा तक केवल अपने को सीमित रखा। कुछ फैक्ट्रियां Jharkhand में इनाग्रेट होनी हैं, कुछ सिंचाई परियोजनाओं का शिलान्यास होना है या उनका उद्घाटन होना है। इन कारणों से फिलहाल Jharkhand के चुनाव को मुलतवी किया गया है। अब सवाल इस बात का है कि आप जो कहते हैं उसके ठीक उलट करते हैं जब आपके इंटरेस्ट आते हैं, जब आपके हित आते हैं। ये मुझे लगता है कि निर्वाचन आयोग को कम से कम अपनी ऑब्जेक्टिविटी, अपनी जो निष्पक्षता है उसको बरकरार रखना चाहिए। और जिन राज्यों में अगर आप बाई इलेक्शन इतने राज्यों में करा सकते हैं, बाई इलेक्शन चौंसठ के आसपास हो रहे हैं, साठ से ऊपर, अगर वो करा रहे हैं तो एक पूरी विधानसभा का चुनाव क्यों नहीं कराएंगे? एक बड़ा सवाल हम पहली खबर से छोड़े जाते हैं। हमारी जो दूसरी खबर है दोस्तों आज की, वो बहुत महत्वपूर्ण खबर है और वो खबर है कि इस सप्ताह यानी 20 सितंबर को आर्थिक व्यवस्था की डामाडोल जो स्थिति के बीच देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने एक नई घोषणा की। इनकम टैक्स अधिनियम 1961 और वित्त अधिनियम 2019 को बदल दिया गया। सरकार ने एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ का घाटा उठाकर, यानी जनता का लगभग एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपया कारपोरेट को सौंप दिया। एक तरह से कंपनियों को उनको टैक्स में छूट दी गई। मुझे दोस्तों नहीं याद आ रहा है कि अपने देश में कारपोरेट का पैसा जनता को कब बांटा गया या जनता के हवाले कब किया गया या जनता की किसी सहूलियत में कब इस्तेमाल किया गया। अब आप कहेंगे ये कैसी मोटी बात कर रहे हैं आप, इसका क्या तुक है? दोस्तों तुक है, क्योंकि बजट आपने पेश किया, उस बजट में आपने टैक्स के प्रावधान किए, सरचार्ज के प्रावधान किए और बजट को दो बार तीन बार आपने पलट दिया। ऐसे में बजट की सैंक्टिटी क्या है, उसकी क्या वैधता है, उसकी क्या प्रामाणिकता है, किस रूप में बजट को लिया जाए इस देश में? हम डेमोक्रेसी हैं या हम किसी के दबाव के तहत पूरे तंत्र को चला रहे हैं?
अभी जो भारतीय कंपनियों का प्रभावी कॉरपोरेट टैक्स 35 प्रतिशत था, उसको घटाकर 25 प्रतिशत कर दिया गया। 400 करोड़ से ऊपर का जिनका टर्नओवर है प्रतिवर्ष, उनको इसमें सरचार्ज और सेस भी शामिल हैं। अक्टूबर 2019 के बाद नए निवेश करने वाली कंपनियों पर 15 फीसदी केवल टैक्स लगेगा। और मैन्युफैक्चरिंग का हाल आप जानते हैं कितना बुरा है अपने देश में। धन्य है नोटबंदी, जिसकी वजह से हमारी पूरी मैन्युफैक्चरिंग चरमरा गई। मैन्युफैक्चरिंग में 0.6 परसेंट आपको याद होगा, 12 परसेंट से सीधे 0.6 परसेंट आ गई थी ग्रोथ रेट। और उसको अब बचाने के लिए इनका लगता है कि अगर प्रभावी टैक्स हम वो कर देंगे, ठीक ठाक कर देंगे, तो इससे इनको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जो मंदी है वो ठीक हो जाएगी। अब 17.01 परसेंट उसमें किया गया है टैक्स। तो ये जो चीज़ें की गई हैं, मैं समझता हूं कि अब कंपनियों या ट्रस्टों के शेयर बेचने पर जो कैपिटल गेन है उस पर सरचार्ज नहीं लगेगा। विदेशी निवेशकों को शेयर बेचने पर कैपिटल गेन पर जो सरचार्ज लगता था वो भी नहीं लगेगा। जो कंपनियां अपना शेयर वापस खरीदेंगी उन पर टैक्स नहीं, कंपनियों को एक और छूट यानी सीएसआर जो कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहलाती है, वो दो परसेंट कंपनियां सरकारी अस्पतालों में इंक्यूबेटर लगाने, जो बच्चों जो बीमार बच्चे होते हैं, बिल्कुल पैदाइशी पैदा होते ही जिनको प्रॉब्लम हो जाती है, उनको जिस उपकरण में रखा जाता है, जिस तरह के एक शीशे का एक उपकरण होता है उसमें रखा जाता है, उस पर वो खर्च कर सकती हैं। सरकारी यूनिवर्सिटीज में भी कंपनियां पैसा लगा सकती हैं। जाहिर है सरकारी यूनिवर्सिटीज़ पर सरकार तो कम खर्च कर रही है, अब चाहती है कि बड़ी बड़ी बड़े बड़े कारपोरेट वहाँ खर्च करें और वो अपने ढंग से पाठ्यक्रमों को तय करें, अपने ढंग से अपॉइंटमेंट्स तक कराएं। तो ये सब चीज़ें चल रही हैं। इन सब के बीच कल शेयर में 2000 अंकों का उछाल आया। अगर देखा जाए, मैं इसके पहले एक बात कहूँगा शेयर के उछाल पर। शेयर के उछाल पर पता नहीं क्या होता है इस देश में कि लोग समझते हैं कि जो शेयर हैं उनमें उछाल अगर आ जाए, सेंसेक्स जो है वो भांगड़ा भांगड़ा डांस करने लगे तो प्रगति की दर बहुत बेहतर होगी। लेकिन सवाल इस बात का है कि यहाँ तो जनता के पैसे के लूटे जाने या उनको कारपोरेट के हवाले करने पर ये डांस हो रहा है, चाहे वो सेंसेक्स डांस कर रहा हो या आप कह रहे हैं कि इससे इससे हमारे शेयर जो है ऊपर चढ़ गए। तो ये मैं समझता हूं कि बहुत भयानक स्थिति है। और उसमें एक सवाल मैं ये भी आ, आ, समझना चाहता हूं कि यही सरकार जब आम जनता की बात छोड़िए, विशिष्ट लोगों की बात आती है जो देश की प्रगति के लिए किसी से कम महत्वपूर्ण नहीं है बल्कि ज्यादा महत्वपूर्ण है, जब उनकी बात आती है तो ये उसका अप्रोच क्या होता है, उसका उसका रुझान क्या होता है। इसरो इसरो के वैज्ञानिकों ने एक रिकमेंडेशन दी थी कि दस हजार रुपया, कम से कम दस हजार रुपया वेतन वृद्धि की जाए वैज्ञानिकों की, क्योंकि उनकी वाकई जो उनकी सैलरी है दूसरे और महकमों के मुकाबले बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन दस हजार रुपये के लिए भी तैयार हमारी सरकार नहीं हुई। इसरो, जिस पर हम मंगलयान, चंद्रयान सबकी जिम्मेदारी है, और सच पूछिए तो भारत सरकार की अपनी जितनी कंपनियां हैं, खासकर विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में इसरो बेमिसाल है। उसकी उपलब्धियां विक्रम साराभाई के ज़माने से लेकर आज तक अगर देखा जाए, जिसके नाम पर विक्रम आ, हमारा जो अभी चंद्रयान का जो लैंडर था वो गया, और जिन जो किन्हीं कारणों से वैज्ञानिक तकनीकी समस्याओं के चलते जो नहीं ठीक से काम कर सका, तो ये उस ज़माने से जब ये कंसीव किया गया आइडिया इस संस्थान को लेकर और एक वैज्ञानिकता को आगे बढ़ाने का जब काम शुरू किया गया, उस वक्त से इसका, इस संस्थान का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। लेकिन वहाँ के वैज्ञानिकों की सैलरी में दस हज़ार रुपये का इजाफा भी करने के लिए सरकार तैयार नहीं हुई, लेकिन यहाँ कॉरपोरेट को छूट पर छूट दिए जा रही है। तो ये हाल अपने देश का है और मैं समझता हूँ कि ये ऐसे दौर में हुआ है जब हाउडी मोदी, अमेरिका के ह्यूस्टन शहर में हाउडी मोदी का पूरा प्रोग्राम चल लॉन्च किया जाना है। उसमें अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और कई ऐसे सांसद जो अमेरिकी वहाँ के हैं, अमेरिका के डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के, उनके भी पार्टिसिपेट किए जाने की बात है। ये भी बताया जा रहा है कि जो भारत के लोग प्रवासी भारतीय एनआरआई जो हैं, वहाँ पर जो बसे हुए हैं, उनमें पचास हज़ार की संख्या जुटाई जाएगी। बहुत बेमिसाल ढंग का कार्यक्रम है। दुनिया का कोई भी प्रधानमंत्री, कोई भी राष्ट्रपति किसी और मुल्क में जाता है तो वो इस तरह के शो करने की कल्पना भी नहीं करता है। वो वैदेशिक नीति की रोशनी में अपने देश के हितों के लिए काम करता है। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री की एक खास विशेषता है और जो जाहिर है इवेंट्स मैनेजमेंट में ज़बरदस्त पकड़ है, मौजूदा जो निज़ाम है हमारा, उसकी बहुत बहुत ही गहरी रुचि है इन चीज़ों में। और इस तरह से हाउडी मोदी इस बार कार्यक्रम हो रहा है और पहली बार डोनाल्ड ट्रंप भारत के किसी प्रधानमंत्री के साथ एक कार्यक्रम में मौजूद होंगे और उसका जाहिर है आ, हमारे देश के मीडिया के लिए वो एक बहुत ज़बरदस्त इवेंट होगा। लेकिन हाउडी मोदी के लिए या उस कार्यक्रम के ऐन पहले दो तीन ऐसे काम हुए हैं। एक तो ये जो मैंने अर्थव्यवस्था के बारे में nirmala sitharaman जी जो हमारी वित्त मंत्री हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए ऐलान की बात की, और दूसरी एक और घटना हुई है।
वो घटना है उत्तर प्रदेश से जुड़ी, जो धीरे धीरे नेशनल से इंटरनेशनल खबर बन रही थी और एक आशंका व्यक्त की जा रही थी कि देश में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री रहा हुआ व्यक्ति, भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा नेता, जिसके बारे में ये तक एक बार चर्चा होती थी कि bjp की ओर से उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बनाया जाना चाहिए उनको। जी, मैं Shahjahanpur के शहंशाह स्वामी chinmayanand की बात कर रहा हूं। तो एक फैसला और हुआ सरकारी स्तर पर कि SIT ने उनको गिरफ्तार कर लिया, उनको इस सप्ताह हिरासत में ले लिया। अब SIT ने जिस लड़की के कंप्लेंट पर यह सब हुआ है, वो डंके की चोट पर बहुत दिनों से कह रही थी कि ये आ, आ, ये जो स्वामी है उनके साथ, उस लड़की के साथ यौनाचार, दुराचार, जो भी आप कह लीजिए, बलात्कार, सारे के सारे आरोप वो लड़की लगा रही है और उसके जो बयानात हैं वो बाकायदे मजिस्ट्रेट के यहाँ दर्ज हैं। हर जगह उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, दुनिया भर में उसकी चर्चा हुई है, लेकिन पुलिस और SIT उसको गिरफ्तार करने से बच रही थी। लेकिन जैसे ही प्रधानमंत्री की ये जो अमेरिका यात्रा है नज़दीक आती गई, वैसे SIT ने अपनी जो एक एक एक, एक जो लापरवाही थी उसमें थोड़ा सा उसने कंप्रोमाइज़ किया और लापरवाह होने से बचने के लिए बचकर उसने अचानक अपने को एक्टिव दिखाया और स्वामी जी को गिरफ्तार कर लिया। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि चूंकि ये खबर सरहद को पार कर रही थी, क्योंकि एक देश का बड़ा नेता इन्वॉल्व था इस मामले में, बहुत सारे लोग उनको सोशल मीडिया पर chinmayanand से मसाजानंद कहने लगे थे और इस खबर के सरहद पार होने के कारण, सरहद तोड़ने के कारण, सरहद की सीमा से आगे बढ़ने के कारण भी शायद SIT को इन स्वामी जी को तात्कालिक प्रभाव से गिरफ्तार करना पड़ा, ताकि कहीं अमेरिका में माननीय प्रधानमंत्री से कोई पत्रकार, क्योंकि वहाँ तो केवल देश का मीडिया नहीं होता है, प्रदेश का भी मीडिया होता है और जाहिर है प्रदेश के मीडिया के अपने पैमाने हैं सवाल पूछने के, कोई सवाल न पूछ दे कि आपके देश में आपकी पार्टी का एक बड़ा नेता इन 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 सदकर्मों या कुकर्मों, जो भी आप कह लीजिए, उसमें इन्वॉल्व होने के बावजूद आपकी पुलिस क्यों नहीं गिरफ्तार कर रही है। तो ये भी एक कारण था कि उनको गिरफ्तार किया गया। दूसरी जो बात मैंने कही कि आर्थिक स्तर पर एक फैसला जो देसी विदेशी कंपनियों को आकृष्ट करेगा और दूसरी तरफ एक पॉलिटिकल या लॉ एंड ऑर्डर के लेवल पर जो एक फैसला, ये दोनों फैसले, ये महज संजोग तो नहीं है कि ये फैसले अमेरिकी यात्रा जो प्रधानमंत्री की है अमेरिका की, ह्यूस्टन में जो एक बड़ा कार्यक्रम होना है, वाशिंगटन जाना है, न्यूयॉर्क जाना है, तमाम जगहों पर उनको जाना है, तो इस नाते वो ये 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 मामला सामने आया है, दोनों कदम बढ़ाए गए हैं। दोस्तों, हमारी जो अगली महत्वपूर्ण खबर है वो खबर है कि आ, कैसे अपने देश में आ, अगर देखा जाए तो इस वक्त आ, supreme court में कुछ अजीब अजीब तरह के मामले सामने आ रहे हैं और उसमें एक बड़ा दिलचस्प मामला है। वो दिलचस्प मामला है कि supreme court कोलिजियम ने एक ही ना के बाद केंद्र सरकार की बात मानते हुए गुजरात हाई कोर्ट के सबसे सीनियर जस्टिस कुरैशी को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का चीफ चीफ जस्टिस बनाने के अपने फैसले को पलटकर उन्हें अगरतला यानी त्रिपुरा हाई कोर्ट भेजने की घोषणा उसने की है। तो इस तरह की घटनाएँ जो हो रही हैं, मैं समझता हूँ कि हमारे देश की जुडिशरी के हिसाब से और हमारे देश में जो न्याय का पूरा तंत्र है आ, उसके अंदर जो बदलाव हो रहे हैं, उसके अंदर जो प्रक्रियात्मक जो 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 चीज़ें बदल रही हैं, उस पर एक गंभीर रोशनी पड़ती है। ये मुझे लगता है कि एक बहुत महत्वपूर्ण खबर है। और चूँकि हमने जब बात की उत्तर प्रदेश में उस लड़की की कहानी जो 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 स्वामी chinmayanand की जो तमाम तरह की जो जो गतिविधियाँ थीं उनकी शिकार हुई है, उस खबर पर रोशनी डालना भी बहुत ज़रूरी है विस्तार से। वो ये कि अभी भी एक बड़ा मामला लटका हुआ है, अभी भी अनुत्तरित है। उत्तर प्रदेश की सरकार, पुलिस, SIT कोई इसका जवाब नहीं दे रही है कि आखिर अगर उस लड़की ने आरोप लगाया है बलात्कार का तो उनके ऊपर, स्वामी जी के ऊपर बलात्कार का मामला क्यों नहीं दर्ज किया गया है? उन पर बलात्कार का मामला एग्जैक्टली नहीं दर्ज किया गया है। इससे पूरी पूरी केस कमजोर हो जाती है और उनको बहुत आसानी से SIT ने एक रास्ता दिया है कि उनको रिमांड पर भी नहीं मांगा, उनको बाकायदा वो गए जुडिशियल कस्टडी में। अब उनकी जमानत की प्रक्रिया बहुत आसान हो गई है क्योंकि लड़की के आरोपों के बाद भी जो कि एक बयान है मजिस्ट्रेट के सामने, जो डॉक्यूमेंटेड है, तमाम क्लिप्स, वीडियो क्लिप्स हैं, इसके बावजूद भी नहीं किया गया। और उल्टा एक और मामला किया गया है कि उस लड़की के दो परिजनों की गिरफ्तारी भी कर दी गई है क्योंकि उनके ऊपर आरोप है कि वो स्वामी जी को ब्लैकमेल कर रहे थे। हम इस बारे में कोई अपनी ओर से टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे क्योंकि ये मामला ऐसा है कि बहुत सारा इन्वेस्टिगेशन बाकी है, लेकिन ये बहुत संभव है क्योंकि उस लड़की पर भी आरोप है, उस पर भी ये मामला लंबित है, तो उस लड़की की भी गिरफ्तारी कर ली जाए और इस तरह स्वामी जी को बचाने का एक रास्ता बना दिया जाए। ये जो आ, घटना है, हम समझते हैं कि जिन लोगों को उन्नाव के सेंगर प्रकरण की याद होगी, बहुत दिन नहीं हुए और अभी हाल में वो मामला फिर से नए ढंग से रिवाइव हुआ है और चल रहा है मामला। उस पर भी हमने देखा कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में राम राज स्थापित करने का दावा करने वाली सरकार कैसे बचाती रही लंबे समय तक। अंततः बाद में स्थितियाँ बदली और विधायक को, जो भारतीय जनता पार्टी का विधायक था, उसको पकड़ना पड़ा। तो ये जो घटना घटी है उन्नाव से Shahjahanpur तक की जो यात्रा है और इसमें रामराज का दावा करने वाली जो सरकार है वो जिस तरह से एक्सपोज हो रही है, मैं समझता हूं कि वो भयावह कहानी हमारे सामने पेश करती है। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश का ये जो मामला सामने आया है, हम समझते हैं कि जो प्रशासन और जिस तरह की राजनीति है उसके चेहरे को, उसके उसके चेहरे को बेनकाब करता है, जो रामराज के नाम पर, धार्मिकता के नाम पर, आध्यात्मिकता के नाम पर किस तरह का बिहेवियर, किस तरह का आचरण हमारे नेता, हमारे स्वामी दर्शा रहे हैं। और पूरा का पूरा प्रशासन जो कहता है कि इस देश को हम एक महान देश बनाना चाहते हैं, विश्व गुरु बनाना चाहते हैं, वो कैसे शासन के बड़े ओहदे पर बैठे लोग बचाने की कोशिश करते हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों, हफ्ते की बात में आज इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।